नमस्कार, आप देख रहे हैं सियासत का खेल आजमगर्जिले में समाजवादी पार्टी द्वारा लोगबंदू राज नारायन की अड़तुसी पूर्टी थी पार्टी कार्याले में मनाई गई समाजवारी पाटी के कारकरताओं ने उनकी चित्र पर पुस्प अर्पित कर उन्हें सधांजली दिया इस मुके पर सपा के दिग्जनेता, पूर्व मंत्री वा बिधायक दुर्गा प्रसाद यादों ने कहा की सुर्गिय राज नारायन, अन्याय, अत्याचार वा सरकारी दमन के ब्रूर में हमेशा संघर्स किये आपको बताने की वहीं सपा के राष्टिय परवक्ता आईपी सिंग ने कहा की कॉंग्रेश के आपातकाल से बड़ा आपातकाल भाचपा की सरकार ने देश पर थोपा है उन्होंने कहा कि अभिविक्त की आजादी परताला लगा दिया गया है जो सरकार के बिरूद में बोल रहा है उसके बिरूद मुकदमे दर्जकर जेलों में डाल दिया जा रहा है वहीं समाजवादी पार्टी के जिला अध्यच्छ हवलदार यादों ने कहा कि वर्तमान राजनेतिक परिस्थिती सुर्गिये राज नारायन के विचारों की प्रसंगता बढ़ गई है भाजपा सरकार कॉंग्रेस की तरह ताना साही के रस्ते पर चल रही है आपको बता दें कि कल पूरे परदेश और देश में लोगबंदू राज नारायन की अर्थुसी पूरती थी मनाए गई अगर आपने हवी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब कर लें बिल बटन जरू दबाएं वीडियो देखने के लिए धन्वाद